आप सभी लोग जानते होंगे कि नोबेल पुरस्कार से हमेशा क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते रहते हैं और आगे भी पूछे जाते रहेंगे। तो इतिहास क्या रहा है इसका, नोबेल पुरस्कार का क्यों मिलता है, आखिर किसकी याद में दिया जाता है, किन किन क्षेत्रों में मिल रहा है, और जो करंट में जिस साल आप लोग पेपर दे रहे होते हैं उस साल किन किन लोगों को दिया गया है, या फिर आप लोग जिस साल पेपर दे रहे हैं उस साल नहीं मिला है तो लास्ट में साल में किस किन किन व्यक्तियों को मिला था उनके बारे में याद रखा करिएगा। किन किन भारतीयों को दिया गया अभी तक, इनसे भी आपके डायरेक्ट क्वेश्चंस बन जाते हैं। ठीक है, तो आप सभी को मालूम होगा कि 2020 के नोबेल पुरस्कार दिए जा चुके हैं। तो एक हम लोग बात कर लेते हैं सामान्य जानकारी के लिए, सभी जितने भी लोगों को दिया गया है, जिन जिन लोगों को दिया गया है और भारत के कितने लोगों को अभी तक मिला है, उन पर भी हम लोग एक सामान्य बात कर लेंगे हम लोग, ठीक है, लास्ट में। तो आप सभी को लोगों को मालूम होगा कि अल्फ्रेड नोबेल साहब थे, इनकी याद में एक तरह से इस पुरस्कार को दिया जाता है। और आप जानते हैं कि अल्फ्रेड नोबेल साहब का जन्म हुआ था 2 अक्टूबर 1833 को स्वीडन में, और इनकी डेथ हुई थी 10 दिसंबर उन 1896 को विस्फोट परीक्षण के द्वारा इनकी डेथ हो गई थी। और याद रखिए इन्हीं ने डायनामाइट की भी खोज की थी, 1867 की बात कर रहा हूँ। और एक बात और याद रखिए, एक साल में अधिकतम 3 लोगों को एक क्षेत्र में दिया जा सकता है, ठीक है। और इसके लिए नॉमिनेट किए जाते हैं अक्टूबर में, अक्टूबर में लोगों को नॉमिनेट कर लिया जाता है और आपका दिसंबर में वितरण कर दिए जाते हैं, ठीक है। एक तरह से आप समझ सकते हैं कि इनकी जब जन्म हुआ था जिस महीने में, अक्टूबर में, तब नॉमिनेट कर लिए जाते हैं, और जिस साल जिस महीने में इनकी डेथ हुई थी यानी कि दिसंबर में, तब इन्हें वितरण कर दिए जाते हैं, ठीक है, सभी को दे दिया जाता है। इसमें एक बात और याद रखिए आप लोग कि किन किन क्षेत्रों में दिया जाता है, तो आप सभी को मालूम होगा कि भौतिक व रसायन क्षेत्र में दिया जाता है, चिकित्सा में दिया जाता है, साहित्य में भी दिया जाता है और शांति में भी दिया जाता है, अर्थशास्त्र में दिया जाता है। तो जो शुरू के पांच हैं आपके, भौतिक, रसायन, चिकित्सा, साहित्य, शांति, इन्हें 1901 से देना शुरू हुआ था। कब? 1901 से ये मिलने शुरू हो गए थे। जो लेकिन जो अर्थशास्त्र का है इसे उन्नीस सौ उनहत्तर से शुरू किया गया था, पहली बार उन्नीस सौ उनहत्तर में दिया गया था। और एक बात और इसमें एक सामान्य जानकारी के लिए याद रखिए, जो भौतिक, रसायन, चिकित्सा, साहित्य और अर्थशास्त्र, इन्हें दिया जाता है स्वीडन में, स्टॉकहोम में। और जो शांति का नोबेल पुरस्कार है इसे नॉर्बो, नॉर्वे ओस्लो में दिया जाता है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना होगा, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। नोबेल पुरस्कार को विश्व में बौद्धिक उपलब्धि के लिए दिया जाने वाला सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार माना जाता है, जो स्वीडिश आविष्कारक और उद्योगपति अल्फ्रेड नोबेल द्वारा दिए गए फंड से प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है। यह प्रतिवर्ष भौतिक, रसायन विज्ञान, चिकित्सा, साहित्य, अर्थशास्त्र और मानवता के क्षेत्र में विशिष्ट उपलब्धि के लिए दिया जाता है। मानवता कहने का मतलब है शांति के लिए, ठीक है। तो हम बात करते हैं फिजियोलॉजी यानी कि चिकित्सा में किन्हें मिला है 2020 में। चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किन लोगों को दिया गया है 2020 में? तो अमेरिका चिकित्सा शोधकर्ताओं और वायरोलॉजिस्ट हार्वे हॉर्वे जे ऑल्टर और एक है चार्ल्स एम राइस और ब्रिटिश वैज्ञानिक माइकल ह्यूटन को Hepatitis C virus की खोज के लिए पुरस्कार दिया गया है। कौन कौन है? एक तो आप लोगों को नाम याद रखना है हॉर्वे जे ऑल्टर, दूसरे हैं आपके चार्ल्स एम राइस और तीसरे हैं आपके माइकल ह्यूटन। इन तीन लोगों को दिया गया है चिकित्सा के क्षेत्र में 2020 का नोबेल पुरस्कार। किसके लिए दिया गया है? हेपेटाइटिस, Hepatitis C virus की खोज के लिए, ठीक है, याद रखिए। इसकी खोज वर्ष 1982 में लाखों डीएनए नमूनों की जांच करके हुई थी। Hepatitis C virus की खोज से जीन हेपेटाइटिस के शेष मामलों के कारणों का पता लगाना संभव हुआ है, जिससे रक्त परीक्षण तथा नई दवाओं का निर्माण हुआ है। तो याद रखिए, आपका जो सी वायरस की खोज के लिए ये हेपेटाइटिस है, इसके लिए दिया गया है 2020 का नोबेल पुरस्कार चिकित्सा के क्षेत्र का, और ये तीन लोगों को दिया गया है। पहले कौन है? हार्वे जे आल्टर, दूसरे हैं चार्ल्स एम राइस और तीसरे हैं आपकी माइकल ह्यूटन, ठीक है। इन तीनों नामों को याद रखना है आपको। अगर हम बात करें हेपेटाइटिस के बारे में भी आपसे डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछा जा सकता है। हेपेटाइटिस यकृत में सूजन की स्थिति को संदर्भित करता है। यह आमतौर पर एक वायरल संक्रमण के कारण होता है, लेकिन हेपेटाइटिस के अन्य संभावित कारण भी हो सकते हैं, जैसे आप देखेंगे ऑटो इम्यून प्रतिक्रियाएं, चिकित्सा, औषधि, विषाक्त पदार्थ या फिर शराब का सेवन आदि। हेपेटाइटिस वायरस मुख्य रूप से पांच प्रकार के होते हैं, जिसमें आप देखेंगे ए बी सी डी और ई के रूप में संदर्भित किया जाता है इन्हें, ठीक है। डब्ल्यू एच ओ यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा प्रतिवर्ष 28 जुलाई को विश्व हेपेटाइटिस दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। एक तरह से इस वायरस के आप समझिए जागरूक करने के लिए लोगों को 28 जुलाई को क्या मनाया जाता है? विश्व हेपेटाइटिस दिवस के रूप में। और इस दिन को हेपेटाइटिस रोग के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है।
हेपेटाइटिस का सी का कारण Hepatitis C virus होता है, ठीक है, याद रखिए। प्रथम प्रकार, प्रथम प्रकार का कारण हेपेटाइटिस ए दूषित पानी या फिर भोजन के द्वारा होता है। आमतौर पर यह रोगी पर दीर्घकालिक प्रभाव छोड़ता है। फिर आप देखेंगे दूसरा, दूसरा यानी कि हेपेटाइटिस बी रक्त और शरीर में मौजूद तरल पदार्थों के जरिए फैलता है और हेपेटाइटिस का यह रूप पहले प्रकार वाले की तुलना में खतरनाक भी होता है, क्योंकि इसके चल, चलते जीर्ण स्थिति उत्पन्न हो सकती है, ठीक है, याद रखिए। और यह संक्रमित व्यक्ति के सीधे संपर्क में आने तथा आमतौर पर इंजेक्शन, दवा के उपयोग और यौन संपर्क, संपर्क के माध्यम से फैलता है, ठीक है। फिर आपका है भौतिकी का, यानी कि 2020 में भौतिकी के क्षेत्र में किन लोगों को दिया गया है, तो 2020 के लिए भौतिकी का नोबेल पुरस्कार यानी कि फिजिक्स, फिजिक्स का ब्लैक होल की हमारी समझ को आगे बढ़ाने हेतु तीन वैज्ञानिकों को दिया गया है। एक कौन-कौन है तीन वैज्ञानिक? पहले हैं आपके रोजर पेनरोज, दूसरे हैं रेनहार्ड गेंजेल, तीसरे हैं एंड्रिया गेज को प्रदान किया गया है। तो इन तीनों नामों को याद रखिए। और किस क्षेत्र में दिया गया है एक तरह से इन्हें ब्लैक होल की जो आगे एक तरह से हमारी और समझ बढ़ाने के लिए दिया गया है। जर्मन रेनहार्ड गेंजेल और अमेरिकन एंड्रिया गेज और रोजर पेनरोज को हमारी आकाशगंगा के केंद्र में एक सुपरमेसिव कॉम्पैक्ट ऑब्जेक्ट की खोज के लिए यह पुरस्कार संयुक्त रूप से प्रदान किया गया है इन तीनों लोगों को। गेंजेल एवं गेज ने मिल्की के बे के मध्य क्षेत्र के सबसे चमकीले तारों की कक्षाओं की सटीक माप की और उनके अध्ययनों से पता लग चला है कि थोड़ा असमान प्रक्षेपण पथ एवं तारों की गति को केवल बहुत बड़े पैमाने पर किंतु आदर्श वस्तु की उपस्थिति से समझाया जा सकता है, जिसे अब धनु A star supermassive black hole के रूप में जाना जाता है, जिसका द्रव्यमान सूर्य से 4 मिलियन गुना अधिक है और हमारे सौरमंडल के आकार के लगभग एक क्षेत्र तक सीमित भी है। इसका द्रव्यमान सूर्य से 4 मिलियन गुना अधिक भी है और हमारे सौरमंडल के आकार के लगभग एक क्षेत्र तक सीमित है। तो याद रखिए इन तीनों नामों को, फिर से बोल रहा हूँ, ब्लैक होल के क्षेत्र में एक तरह से इन्हें दिया गया है, ठीक है। अगर ब्लैक होल शब्द की अगर हम बात करें कि आखिर होता क्या है, तो ब्लैक होल शब्द का प्रयोग सबसे पहले अमेरिकी भौतिकविद जॉन आर्चीबाल्ड व्हीलर ने 1960 के दशक के मध्य किया था, ठीक है, शब्द का प्रयोग। ब्लैक होल्स अंतरिक्ष में उपस्थित एक ऐसा छिद्र है जहां गुरुत्व बल इतना अधिक होता है कि यहाँ से प्रकाश का परागमन भी नहीं हो सकता है। आप लोगों ने यह भी सुना होगा कि यहाँ से कई हवाई जहाज निकले एरोप्लेन और वो उसी के मुँह में चले गए। तो समझ रहे हैं आप लोग, यहाँ से प्रकाश भी नहीं गुजर सकता है।
इतना यहाँ गुरुत्व बल इतना अधिक है, ठीक है। 1915 में अल्बर्ट आइंस्टीन द्वारा ब्लैक होल का सिद्धांत भी दिया गया था। इस सिद्धांत को भी याद रखिए, किसके द्वारा दिया गया था? अल्बर्ट आइंस्टीन। ये भी क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जा सकता है। और अप्रैल 2019 में, अप्रैल 2019 में इवेंट होरिजन टेलीस्कोप परियोजना में शामिल वैज्ञानिकों ने ब्लैक होल की पहली तस्वीर, इसकी आधिकारिक सटीक तस्वीर जारी की थी, तो इसे भी याद रखिए, ठीक है, ये भी पूछ सकता है। इवेंट होरिजन टेलीस्कोप द्वारा इस तस्वीर को संभव बनाया गया था, जो विश्व भर में स्थित आठ रेडियो दूरबीनों अंतरिक्ष से रेडियो तरंगों का पता लगाने के लिए उपयोग किया, उपयोग का एक समूह के द्वारा किया गया था। जब दो ब्लैक होल एक दूसरे की परिक्रमा करते हैं और एक दूसरे में विलय हो जाते हैं, तब गुरुत्वाकर्षण तरंगों का निर्माण होता है। तो ये तो कहानी है आपकी ब्लैक होल की और जो भौतिकी के क्षेत्र में दिए गए उन लोगों की बात कर लिए। अब बात करते हैं हम लोग रसायन के क्षेत्र में किन्हें दिया गया है और किस क्षेत्र में दिया गया है, ठीक है। फ्रांस के एमेनुअल चारपेटियर और संयुक्त राज्य अमेरिका के जेनिफर ए डोडना को जीन तकनीक के सबसे तेज उपकरणों में से एक CRISPR-Cas9 आणविक कैंची विकसित करने के लिए रसायन विज्ञान में वर्ष 2020 का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। किन्हें दिया गया है? एक है आपके एमेनुअल चारपेटियर, दूसरे का, का नाम क्या है? जेनिफर ए डोडन, ठीक है। किस लिए दिया गया है? CRISPR-Cas9 आणविक कैंची के उपकरण एक तरह से विकसित करने के लिए इन्हें दिया गया है, ठीक है, याद रखिए। एमेनुअल चारपेटियर और जेनिफर ए डोडना द्वारा विकसित कैस्पर कैस थ्री, माफ करिए, कैस नाइन जेनेटिक सीजर्स का उपयोग जानवरों, पौधों एवं सूक्ष्म जीवों के डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड को अधिक, अत्यधिक उच्च सटीकता के साथ बदलने के लिए किया जा सकता है। इस तकनीक ने कैंसर उपचार में योगदान भी दिया है, ठीक है। अगर आपसे क्रिस्पर तकनीक के बारे में अगर पूछे आपसे, तो वैज्ञानिकों द्वारा CRISPR-Cas9 तकनीक की खोज वर्ष 2012 में की गई थी। यह तकनीक प्रतिरक्षा प्रणाली का एक महत्वपूर्ण भाग भी है। क्रिस्पर तकनीक के माध्यम से संपूर्ण अनुवांशिक कोड में से लक्षित हिस्सों, विशिष्ट हिस्सों या फिर विशेष स्थान पर डीएनए की एडिटिंग की जा सकती है। आप समझ सकते हैं कि इतने आगे तकनीक जा रही है हमारी, समझ रहे हैं आप लोग। क्रिस्पर, CRISPR-Cas9 तकनीक अनुवांशिक सूचना का धारण करने वाले डीएनए की सिरा या फिर कुंडलित धागों को हटाने और चिपकाने की क्रियाविधि की भांति करती है। डीएनए सिरा के जिस विशिष्ट स्थान पर अनुवांशिक कोड को बदलने या फिर एडिट करने की आवश्यकता होती है, सबसे पहले उसकी पहचान की जाती है। इसके पश्चात आप देखेंगे कैस नाइन के प्रयोग से उस विशिष्ट हिस्से को हटाया जाता है। याद रहे कि डीएनए सिरा के जिस विशिष्ट भाग को काटा या हटाया जाता है उसमें प्राकृतिक रूप से पुनर्निर्माण मरम्मत की प्रवृत्ति होती है, जिससे पुनः हो जाता है। वैज्ञानिकों द्वारा स्वतः मरम्मत या पुनर्निर्माण की प्रक्रिया में ही हस्तक्षेप किया जाता है और अनुवांशिक कोड में वांछित अनुक्रम या परिवर्तन की क्रिया पूरी की जाती है, जो अंततः टूटे हुए डीएनए सिरा पर स्थापित हो जाता है। मुझे कभी-कभी ऐसा लगता है कि ऐसी ऐसी तकनीक आ जाएगी कि आप समझिए कि एक मानव को किस तरह से क्या गुण होना चाहिए, किस तरह की उसकी पर्सनालिटी क्या होना चाहिए, ये भी मुझे लगता है कि बनाना शुरू हो जाएगा। समझ रहे हैं आप लोग? अगर आप सोचिए डीएनए में अगर एडिटिंग होने लगे तो आप समझिए किसी भी तरह की कुछ भी हो सकता है, ठीक है। फिर कोई कह देगा कि हमारा, हमें ऐसा बच्चा चाहिए कि इस तरह की नाक हो, इस तरह के कान हो। देखिए आगे क्या-क्या होता है, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग शांति के क्षेत्र में किन्हें दिया गया है 2020 का नोबेल पुरस्कार, उन्हें भी देख लेते हैं। शांति भी जरूरी है, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र के विश्व खाद्य कार्यक्रम को वर्ष 2020 के नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। किसे? विश्व खाद्य कार्यक्रम को, ठीक है, याद रखिए। विश्व खाद्य कार्यक्रम को यह सम्मान भूख से लड़ने, संघर्ष प्रभावित क्षेत्रों में शांति के लिए स्थितियों को बेहतर बनाने में योगदान देना और युद्ध व संघर्ष में भूख को एक हथियार के रूप में प्रयोग किए जाने से रोकने के प्रयासों में एक प्रेरक शक्ति के शक्ति के रूप में कार्य करने के लिए प्रदान किया गया है, ठीक है। विश्व खाद्य कार्यक्रम संयुक्त राष्ट्र की एक खाद्य सहायता शाखा है और यह वैश्विक स्तर पर भुखमरी की समस्या से लड़ने और खाद्य सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए कार्य करने वाली सबसे बड़ी मानवीय संस्था भी है। और विश्व खाद्य कार्यक्रम की स्थापना 1961 में हुई थी। इस संस्था के बारे में भी डायरेक्ट क्वेश्चंस बन सकता है आपका। इसके मुख्यालय अगर पूछे तो रोम, इटली में इसका मुख्यालय आपको देखने को मिलेगा। विश्व खाद्य कार्यक्रम का संचालन एक कार्यकारी बोर्ड द्वारा किया जाता है, जिसमें आपके 36 यानी कि 36 मेंबर्स या सदस्य देश शामिल होते हैं, ठीक है। इसकी अध्यक्षता एक कार्यकारी निर्देशक द्वारा की जाती है, जिसकी नियुक्ति संयुक्त राष्ट्र महासचिव और संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन के महानिदेशक द्वारा की जाती है और कार्यकारी निदेशक को 5 वर्ष के कार्यकाल के लिए नियुक्त किया जाता है। एक तरह से आप जिस तरह से देखते हैं ना कि हमारे यहाँ राष्ट्रपति 5 साल के लिए होते हैं या फिर आप देखते हैं राज्यपाल उसी तरह होते हैं, ठीक है, यहाँ भी 5 साल के लिए कार्यकाल होगा। वर्ष 2019 में डब्ल्यू एफ पी द्वारा विश्व के 88 देशों में संतानवे मिलियन लोगों को सहायता उपलब्ध कराई गई और वर्ष 2019 के दौरान डब्ल्यू एफ पी ने लगभग 4.4 टन खाद्य सामग्री का वितरण भी किया है और इक्यानवे देशों से 1.7 बिलियन अमेरिकी डॉलर मूल्य के खाद्य पदार्थों की खरीद भी की थी। तब आप देख सकते हैं कि इतना इसे शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया है।
भारत में अगर हम डब्ल्यू एफ पी की बात करें तो भारत में डब्ल्यू एफ पी वर्ष उन्नीस सौ तिरसठ से कार्य कर रहा है। भारत की लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली और में सुधारों पर ध्यान केंद्रित करने के अलावा यह लोगों तक भोजन की पहुंच में सुधार के लिए नीतिगत इनपुट, तकनीकी सहायता और आदि प्रदान करता है। डब्ल्यू एफ पी द्वारा टी पी डी एस के प्रभावी क्रियान्वयन हेतु स्वचालित अन्न वितरण मशीन और मोबाइल स्टोरेज यूनिट जैसे कुछ पहलों का प्रस्ताव भी दिया गया है। आप भी देखते हैं कि हमारे देश में भी बहुत भूखे लोग सोते हैं, बहुत भुखमरी है, आप समझ रहे हैं हमारी क्या स्थिति है, आप सभी लोग जानते हैं। अब हम बात करते हैं 2020 में अर्थशास्त्र के क्षेत्र में किन लोगों को पुरस्कार दिए गए हैं। तो 2020 में के लिए अमेरिकी अर्थशास्त्री पॉल मिलग्राम और रॉबर्ट विल्सन को वाणिज्यिक नीलामी के क्षेत्र में कार्य करने के लिए अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। इन तीन दोनों नामों को याद रखिए और वाणिज्यिक नीलामी के क्षेत्र में दिया गया है। अधिकाधिक रूप से यह पुरस्कार अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार Sveriges Sveriges Riksbank prize in economic sciences in memory of Alfred Nobel के तौर पर जाना जाता है। इस प्रतिष्ठित पुरस्कार की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी और अब तक यह इक्यावन बार प्रदान किया जा चुका है। ठीक है, याद रहे आप लोगों को। स्वेरिज रिक्स Bank जो स्वीडन का केंद्रीय Bank है ने वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में नोबेल पुरस्कार के संस्थापक अल्फ्रेड नोबेल की स्मृति में आर्थिक विज्ञान में पुरस्कार की पुरस्कार की स्थापना की थी और उन्नीस सौ उनहत्तर से दिया गया था पहली बार। ठीक है, यह पुरस्कार वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में Bank की तीन सौवीं वर्षगांठ के अवसर पर स्वेरिज रिक्स Bank स्वीडन के केंद्रीय Bank ने नोबेल फाउंडेशन द्वारा प्राप्त दान पर आधारित है और इसकी पुरस्कार राशि 10 मिलियन स्वीडन स्वीडिश कॉर्नर लगभग आप देखेंगे आठ दशमलव तैंतीस करोड़ रुपए है। ठीक है, अब यानी कि भारत की करेंसी में अगर कन्वर्ट करें तो। मिलगॉम ग्रोम और विल्सन ने नीलामा नीलामी के सिद्धांत में सुधार किया और अधिकतम राजस्व के बजाय व्यापक सामाजिक लाभ से प्रेरित विक्रेता की ओर ओर से एक साथ कई परस्पर संबंधित वस्तुओं की नीलामी के लिए नई नीलामी प्रारूपों का आविष्कार किया और इसी के लिए इन्हें दिया गया है। अगर बात करें रॉबर्ट विल्सन ने एक सामान्य मूल बाकी वस्तुओं की नीलामी के लिए सिद्धांत विकसित किया और इसके अनुसार किसी वस्तु का मूल्य पहले अनिश्चित होता है लेकिन अंत में सभी के लिए समान रहता है। पॉल मिलग्राम ने नीलामी का एक और सामान्य सिद्धांत तैयार किया जो न केवल सामान्य मूल्यों को बल्कि निजी मूल्यों को भी अनुमति देता है। यह बोलीदाता से बोली लगाने के वाले के लिए भिन्न होते हैं और उनके इस कार्य से विश्व भर के विक्रेताओं, खरीदारों और करदाताओं को फायदा होगा। यह रेडियो फ्रिक्वेंसी जैसी वस्तुओं और उन सेवाओं की नीलामी करने में मदद करेगा जिन्हें पारंपरिक तरीकों से बेचना मुश्किल है। तो इसके इनके बारे में भी याद रखिए। अगर हम बात करें नीलामी के सिद्धांत की, अगर बात करें हम लोग तो इस सिद्धांत में नीलामी का डिजाइन, नीलामी से संबंधित नियम, बोली लगाने वाले का व्यवहार और नीलामी के नतीजे के बारे में अध्ययन किया जाता है। दुर्लभ संसाधनों का आवंटन अर्थशास्त्रियों के लिए मायने रखता है, क्योंकि आज सीमित मानव आवश्यकताओं की तुलना में पृथ्वी पर संसाधनों की उपलब्धता सीमित है, इसलिए इनका आवंटन केवल समाज की सबसे महत्वपूर्ण आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए किया जाना चाहिए। गांधी जी का एक आपने विचार भी तो सुना होगा पर्यावरण के लिए कि उन्होंने कहा कि हमारी पृथ्वी पर इतने संसाधन काफ़ी हैं कि हमारी ज़रूरत पूरी कर सकता है, लेकिन हमारी लालच कभी पूरी नहीं कर सकता है। आप समझिए कि हमारे पास एक घर है, इसमें हम रह सकते हैं, हमारा परिवार रह सकता है, लेकिन जब हमारी लालच बढ़ जाती है तो हम कहते हैं एक और घर चाहिए, एक और घर चाहिए। तो इतनी हमारे पास संसाधन नहीं है कि हमारे लालच को पूरा कर सके। समझ रहे हैं आप? नीलामी के लिए अगर आवेदन की हम बात करें तो आधुनिक विश्व में नीलामी लगभग हर जगह होती है। यहाँ तक कि खुदरा दुकानों में किराए के सामान की बिक्री नीलामी पर आधारित है। यद्यपि एक अंतर्निहित बाजार की स्थितियों को बदलने के लिए समायोजित करने की अपेक्षाकृत धीमा है। नीलामी के सिद्धांत के तहत लेनदारों को भुगतान करने के लिए दिवालिया व्यक्ति की संपत्ति की नीलामी के बारे में विचार करना है। हालांकि यह नीलामी का सबसे पुराना स्वरूप है। इस तरह की नीलामी के सरलतम प्रारूप के अनुसार खुली बोली में उच्चतम बोलीदाता द्वारा संपत्ति या फिर आपकी जो भी होती है कमोडिटी को प्राप्त की जाती है। आप देखते हैं ना कि नील, नीलामी किस तरह से होती है, आप सभी लोग जानते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें पूंजीगत पूंजीगत वस्तुओं का आवंटन की अगर बात करें तो पूंजीगत वस्तुओं जैसे स्पेक्ट्रम और खनिजों के आवंटन में अधिक परिष्कृत और स्पष्ट नीलामी तंत्र का उपयोग किया जाता है। और समय के साथ नीलामी के प्रारूप में अन्य वस्तुओं जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, उत्सर्जन क्रेडिट, बिजली या फिर स्थानीय अपशिष्ट को एकत्रित करने का अधिकार शामिल होता है। उदाहरण के लिए आप ले सकते हैं एक सुपरमार्केट मार्केट प्रबंधन एक नीलामीकर्ता के रूप में एक निश्चित दिन, सप्ताह या फिर आप देखें कि महीने के दौरान वस्तु की बिक्री के आधार पर अपनी कीमत अपने कीमत लगाने की कोशिश करता है। और यदि किसी निश्चित उत्पाद की भारी मांग है और उसकी खपत ज़्यादा हो रही है तो वस्तु की कमी को रोकने के लिए सुपरमार्केट प्रबंधन उस वस्तु के मूल्य में वृद्धि करेगा। यदि किसी अन्य उत्पाद की मांग अपेक्षा के अनुसार कम होती है तो उस वस्तु की जल्द खपत के लिए उसकी कीमत कम की जा सकती है। एक तरह से आप जानते भी हैं कि जिसकी कीमत कम होगी उसकी एक तरह से आप आदमी हर कोई खरीदने की क्षमता रखेगा, समझ रहे। लेकिन चाहे वह स्पेक्ट्रम बेक की नीलामी हो या फलों या फिर सब्जियों की बिक्री, एक बाजार अर्थव्यवस्था में दुर्लभ संसाधनों के आवंटन का मूल ही नीलामी है, नीलामी है। नीलामी अगर मॉडल की हम लोग बात करें तो वस्तुओं और नीलामी के उद्देश्य और नीलामी आयोजित करने वाली संस्थाओं के आधार पर अलग-अलग नीलामी मॉडल की आवश्यकता होती है। उदाहरण के लिए एक निजी नीलामी का मकसद अधिक आर्थिक लाभ प्राप्त करना हो सकता है, जबकि वस्तुओं का सस्ता कर उनकी नीलामी करना सरकार का उद्देश्य हो सकता है। गलत नीलामी के तरीकों के कारण एक प्रकार से द्वितीय स्तर का बाजार विकसित हो सकता है, जहां कंपनियां सरकार को कम राजस्व या जनता को कम लाभ पहुंचाती हैं। आप भी जानते हैं, जैसे हम मैं किसी वस्तु को बेच रहा हूं तो मैं तो अधिक लाभ पर ध्यान दूंगा, इसी को अगर सरकार की कंपनियां बना के बेच रही हो तो सरकार सबका हित रख के ध्यान में रखते हुए एक तरह से ध्यान देगी। समझ रहे हैं आप लोग? तो यही कहानी है एक तरह से। नीलामी की प्रक्रिया के को तैयार किया जाता है, इस, इसका न केवल खरीदारों और विक्रेताओं पर बल्कि समाज पर भी जबरदस्त प्रभाव पड़ता है। मुख्य चर, किसी नीलामी को डिजाइन करते समय तीन मुख्य चर को समझने की आवश्यकता होती है। कौन-कौन सी हैं इन्हें भी देख लीजिए। नीलामी का नियम यानी बंद, सीलबंद बोलियां, एकल बोलियां बनाम एकाधिक बोलियां। दूसरा है आपका नीलामी के लिए रखी जा रही किसी वस्तु या सेवा यानी प्रत्येक बोलीदाता द्वारा किसी मद वस्तु का आकलित मूल्य। तीसरा कारक है अनिश्चितता से संबंधित, जो किसी बोलीदाता की वस्तु के संदर्भ में जानकारी पर निर्भर करता है। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं साहित्य के क्षेत्र में किन किन लोगों को दिया गया है 2020 का नोबेल पुरस्कार। तो ये दिया गया है संयुक्त राज्य अमेरिका की कवयित्री लोइस लुइस लुइस ग्लूक को वर्ष 2020 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। कहाँ की है? अमेरिका की। इनका क्या नाम है? लुइस ग्लूक। ठीक है, लुइस ग्लूक को यह नोबेल पुरस्कार उनकी अचूक काव्यात्मक स्वर जो खो स्वर जो खूबसूरती के साथ व्यक्तिगत अस्तित्व को सार्वभौमिक बनाता है के लिए प्रदान किया गया है। उनकी कविता मानवीय व्यवहार, मृत्यु, बचपन, पारिवारिक जीवन और उनकी जटिलताओं पर आधारित है। और वर्ष 2010 के बाद साहित्य के क्षेत्र में पुरस्कार प्राप्त करने वाली यह चौथी महिला है, जबकि वर्ष 1901 में नोबेल पुरस्कार की शुरुआत से अब तक इस सम्मान को पाने वाली यह सोलहवीं महिला है। इस तरह के क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है, तो याद रखिए। नोबेल पुरस्कार में एक पदक और 10 मिलियन स्वीडिश क्रोन की पुरस्कार राशि प्रदान की जाती है। ठीक है, याद रखिए। अब सबसे ज़रूरी है, यहाँ से भी क्वेश्चंस आपके आते रहते हैं, भारतीयों का योगदान क्या रहा है आखिर। तो आप जानते हैं सबसे पहले किन्हें दिया गया। कवि और लेखक रविंद्रनाथ टैगोर वर्ष 1913 में साहित्य के क्षेत्र में नोबेल नोबेल पुरस्कार पाने वाले पहले गैर यूरोपीय और भारतीय थे। अगर आपसे पूछे भारतीय सबसे पहले कौन थे, किन्हें मिला था नोबेल पुरस्कार, तो इन्हें साहित्य के क्षेत्र में दिया गया था 1913 में। ठीक है, भारत को वर्ष 1930 में भौतिकी के क्षेत्र में पहला नोबेल पुरस्कार मिला, जब वैज्ञानिक सर चंद्रशेखर वेंकट रमन को प्रकाश के विकिरण पर उत्कृष्ट कार्य के लिए और उनके नाम पर प्रभाव की खोज के लिए सम्मानित किया गया था। इस घटना को अब रमन प्रभाव के रूप में आप लोग जानते हैं। तो भौतिकी के क्षेत्र में अगर पूछे तो 1930 में दिया गया था चंद्रशेखर वेंकट रमन को। किसके लिए ये दिया गया था? उनकी एक तरह से आप समझते हैं प्रकाश के विकिरण पर उत्कृष्ट कार्य के लिए, जे जिसे आप लोग अब रमन प्रभाव कह देते हैं सामान्यतः, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। हरगोविंद खुराना को वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में चिकित्सा के क्षेत्र में रॉबर्ट डब्ल्यू हॉली और मार्शल डब्ल्यू निरेनबर्ग के साथ संयुक्त रूप से प्रोटीन संश्लेषण में अनुवांशिक कोड और इसके कार्य की व्याख्या के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अगर आपसे चिकित्सा के क्षेत्र में पूछ रहा है तो उन्नीस सौ अड़सठ में दिया गया था, किन्हें? हरगोविंद खुराना को, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग। मदर टेरेसा, इनको भी आप लोग सुनते रहते हैं, उन्नीस सौ अस्सी में भारत रत्न भी दिया गया था, ठीक है। वर्ष उन्नीस सौ उन्यासी का नोबेल शांति पुरस्कार इन्होंने जीता था। वह एक रोमन कैथोलिक नन थी जो अल्बानिया में पैदा हुई थी और उन्होंने कोलकाता में मिशनरीज ऑफ चैरिटी की स्थापना की और अपना सारा जीवन गरीबों की सेवा में लगा दिया। वह भारतीय नागरिक भी बनी और उन्हें पीड़ित मनुष्यों की मदद करने के लिए पुरस्कार दिया गया था, ठीक है, याद रखिए उन्नीस सौ उन्यासी में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। भारतीय भौतिक वैज्ञानिक सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में भौतिकी का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। उन्हें यह पुरस्कार भौतिक विज्ञानी विलियम अल्फ्रेड फाउलर के साथ संयुक्त रूप से मिला था और उन्हें तारों की संरचना और विकास के लिए महत्वपूर्ण भौतिक प्रक्रियाओं के सैद्धांतिक अध्ययन के लिए सम्मानित किया गया था। तो इनके नाम को भी आप लोग याद रखिए, ठीक है। अमर्त्य सेन, इन्हें उन्नीस सौ अंठानवे में अर्थशास्त्र के क्षेत्र में दिया गया था और सोरिजेज रिक्स Bank पुरस्कार प्रदान किया गया था। इसका दूसरा नाम एक तरह से ये है आपका, ठीक है। उन्हें कल्याणकारी अर्थशास्त्र में उनके योगदान के लिए पुरस्कृत एक तरह से दिया गया था। रसायन विज्ञान के क्षेत्र में अगर बात करें हम लोग तो वेंकट रमन रामकृष्णन को पहला नोबेल पुरस्कार दिया गया था रसायन विज्ञान के क्षेत्र में। उन्हें यह पुरस्कार राइबोसोम की संरचना और इस कार्य के अध्ययन के लिए वर्ष 2009 में नोबेल पुरस्कार मिला और उन्हें यह पुरस्कार थॉमस ए स्टिट्ज और ये हैं आपकी एडा ई योनथ के साथ संयुक्त रूप से एक तरह से इन लोगों के साथ इन्हें दिया गया था, ठीक है।
भारत के बाल अधिकार कार्यकर्ता कैलाश सत्यार्थी, इनका नाम भी आप लोग काफ़ी सुनते रहते हैं। और पाकिस्तान की मलाला यूसुफजई को वर्ष 2014 में संयुक्त रूप से नोबेल शांति पुरस्कार प्रदान किया गया था। और यह उन्हें, यह पुरस्कार उन्हें बच्चों और युवाओं के दमन के खिलाफ उनके संघर्ष के लिए तथा सभी बच्चों की शिक्षा के अधिकार के लिए दिया गया था। ठीक है, अब बात करते हैं, आप लोगों ने देखा होगा अभिजीत बनर्जी साहब को भी दिया गया है। ये भारतीय अमेरिकी अर्थशास्त्री हैं अभिजीत बनर्जी, और इनकी जो बीवी थी उनका नाम था एस्थर डुफ्लो और माइकल कैमर को, इन तीनों लोगों को संयुक्त रूप से नोबेल पुरस्कार दिया गया था। और तीनों को वैश्विक गरीबी को कम करने के लिए प्रायोगिक दृष्टिकोण विषय पर विस्तृत शोध के लिए यह पुरस्कार दिया गया था। तो अभिजीत बनर्जी भी भारतीय एक तरह से यहाँ के हैं, ठीक है, भारतीय अमेरिकी। तो यही कहानी है आपके 2020 के भी जो नोबेल पुरस्कार दिए गए हैं और जिन क्षेत्रों में दिए गए हैं और भारतीयों को अभी तक किन किन क्षेत्रों में मिला है उनके बारे में भी बात कर ली है। इतना मुझे लगता है कि आप लोगों के लिए काफ़ी है, इन्हीं से आपके क्वेश्चंस पूछने की संभावना रहेगी। ठीक है, इनके बारे में आप लोग कंठस्थ याद रख लीजिए, रटना हो रट लीजिए, जो भी करना हो कर लीजिए, क्योंकि आप जब तक आप समझिए कि पेपर आपके 2021 के नहीं मिल जाते हैं तब तक आपके लिए महत्वपूर्ण रहेंगे ये आंकड़े। और जो भारतीय लोगों के आंकड़े हैं ये तो आप लोगों के लिए हमेशा महत्वपूर्ण रहते हैं, समझ रहे हैं आप लोग, इनसे हमेशा क्वेश्चंस आपके बनते रहते हैं।